हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू लेन्फार नॉलेज WVCS के प्रिवीस एर कुष्चन के उपर हम लोग ने एक सीरीज चलाय था आप लोगको सीरीज बहुत ही पसंद आया था So as per your demand, we have started our new series on WVCS means तो इस सीरीज में आप लोगका क्या होगा? जो जितने भी आप लोगका तुष्चन 19 से तुष्चन 14 तक मेंस के कुष्चन है, उन सबके प्रिवीस एर कुष्चन सब्जेक्ट वाइस कराएंगे इसके पहले मैंने एक वीडियो प्रोवाइड करा दिया था वो जिग्राफिक ओपर था, आज जो मैं वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ यह आप लोगका WVCS का तुष्चन 19 का हिस्ट्री का मेंस का कुष्चन होगा तो चले फ्रेंज स्टार्ट करते हैं सब मैं अभी धिरे-धिर आप लोगका सब प्रोवाइड करवा दूँगा यह सब ओफिशियल आंसर की से द्वारा मैच किया है मैंने खुद से नहीं किया है मेरा जो खुद का वाला था बहुत सारे गलत निकले थे तो इसलिए मैंने किया official answer की से आप लोगा पूरा match कराया है जो एक दो question में dispute है वो मैं आप लोगो बता दूँगा बाद बखी सब official answer की से match किया हुआ है तो चले friends start करते हैं सबसे पहला question है Congress decided to raise a सौराज fund of 1 crore rupees ये किसले किया गया था? Memorial बनाने के लिए Memorial of Bal Gangadhar Tilak और ये जो found किया था Mohandas Kramchand Gandhi यानि कि Mahatma Gandhi ने found किया था और इसका नाम था Tilak सौराज Fund के नाम से ये famous था The next is The historic Lakhnau session of Congress in 2016 was presided over ये historic किसले बोले है Lakhnau session में क्या हुआ था? International Congress जो सूरत split में 1907 में अप लोगा split हो गया था extremist and moderates में session में ये Lakhnau session में मिल गया था और इसका मिलाने में reunion करने में सबसे main काम था ये Mrs. Annie Wesson का था जो president पूछेंगे तो अगर president अगर पूछेंगे तो ये आप लोग का अंबिक का चरह में जुन्दार ची होंगे The next is 53 The brain behind the bomb attack on Viceroy Lord Harding at Chandni Chok Delhi December 1912 इसको हम लोग दिली conspiracy के नाम से भी जानते हैं ये famous है और ये जो Lord Harding में bomb फेकने का mastermind थे ये रासब्यारी पोस्ट थे The next 54 After the partition of Bengal The two new provisions which come into existence वर ये East Bengal और Bengal जो new provision थे General O'Dayar को जो governor थे जनोंने जले वाला बाग मैसे कर में आप लोग का open fire करने का दिया था उसको मारा था आप लोग का सर्दार उद्धम सिंग ने Then 56 The founder, president of Harijan Sevaksang Harijan Sevaksang के founder जो थे Mohandas Kamchand Gandhi थे But president अगर कुछ लेंगे founding president वो GD बिला होंगे Then the day Mahatma Gandhi launched non-cooperation movement A great national leader died Mahatma Gandhi ने non-cooperation movement आप लोग का August में 1920 में launch किया था 1st August 1920 में ही एक महान व्यक्ती का death हुआ था वो थे आप लोग के बलमदत दिलग तो option B correct हो जाएगा Then next day public service commission was established in India for the first time First time government of India 1919 के द्वारा public service commission established किया गया था Then August After the surat split 1907 में surat split हुआ था आप लोग को बताया Then second split again हुआ था Congress में जो आप लोगा 1918 में हुआ था On the issue of ये किसले हुआ था ये Montec declaration जिसे हम लोग अगस declaration के नाम से भी जानते हैं 1917 में जो हुआ था इसके कारण क्या हुआ था Congress के अंदर और एक split हो गया था ये Montec थे कौन आप लोग के Secretary of State थे इंडिया के तरफ से और इन्होंने क्या Responsible Government का एलान किया था जिसमें क्या हर एक Indian का आप लोगा आशोशियेशन होना चाहिए इसलिए आप लोगा क्या split हो गया था Next 60, European Organization in India विच लॉंच एजिटेशन अगें इलबर्ट बिल इलबर्ट बिल लॉंच किया गया था 1883 में इस ताइम पे वाइसरा आप लोगा के Lord Ripon थे तो ये जिसके अगेंस्ट जो लोग गया थे वो थे आप लोगा European Defense Association अगेंस्ट गया था 61, he was great Indian revolutionary who was professor of Sanskrit and philosophy in the university of Birkele and Stafford who died as a sanyasi in Philadelphia ये लाला हर्दियाल थे आर आप लोगों बताए 1913 में इन्होंने San Francisco में क्या गाधर पाड़ी का formation किया था Then next, who is the Bengal who edited Bengali weekly Bengali weekly जुगांतर और बासुमती का editor कौन थे ये बरिंदर घोस थे Then next, Mother Lal Dhingra murdered Corzon, यानि कि Lord Corzon को murder किया था London में ये कौन थे Lord Corzon, ये advisor to the sorry Lord Corzon बोल रहा है करजन वैली, तो advisor to the secretary of state ये थे, correct answer option A हो जाएगे, then Gopal Hari Dishmukh is popularly known as Lokhitwadi, ये किसले famous है ये एक philanthropist यानि कि मनुष्य को चाहने वाले, then social worker ये सब कुछ थे, तो all of the above correct हो जाएगा ये टेंपल्स को ओपन करने के लिए किसने हिंदू के जो लोकास्ट थे उन लोको टेंपल्स में एंटर करने नहीं दिया आता था बट उनको लिए ये वायकॉम सत्याग्राइं लांच किया गया था आजाजी सिर्फ हमको अंग्रेजर से नहीं मिली थे आजाजी हम लोको खुद से भी मिली थे हम लोके अंदर ही बहुत सारे दोस्ट थे the next is 66 which of the following acted as president of Indian National Congress for six consecutive years six consecutive year बोला है तो ये आप लोका अबुर कलाम आजाद हो जाएंगे option C correct है जो हमारे इंडिया के first education minister भी थे the next is 67 which of the following revolutionary and terrorist organization had a large number of young women revolutions ये women's के अगर बोलेंगे तो ये Indian Republic Army हो जाएंगी और Indian Republic Army यहाँ पर और एक अगर बोल देंगे terrorist organization जिसमें सब लोग mainly famous थे तो ये आप लोका बरिंदर कुमा को अनुचलन समयती हो जाता बट यहाँ पर women's के लिए बोला है तो इंडियान रिपॉब्लिक आर्मी हो जाएंगे नेक्स्ट है नहरू कमीटी यानि की नहरू रिपोर्ट जो 1928 में कलकर्टा session में हो था got a decent burial in the hands of Congress at the ये कौनसी session में हो था decent burial जो आप लोगों को बोल रहे है के 1929 में लाहर सेशन में हो था तो correct answer option C हो जाएगा लाहर सेशन देन नेक्स्ट है 69 who was the first to unfold the first Indian national flag the parent and processor of the flag of Indian independent India ये जो है आप लोगों को सबसे पहला flag madam vika ji kama जिसको revolutionary के mother भी बोल रहाता है Indian तो ये क्या है इन्होंने जर्मानी में आप लोगों को सबसे पहला flag अनफर्ट किया था then next 70 who gave the title of Rani to Naga woman leader गाइदियून लू ये जवालाल नहरू ने उनको ये title दिया था then next 71 who founded a social organization the Jat Pat Torak Mandal in 1929 for outbreaking the caste barrier against the Hindus ये भाई प्रमानंद ने किया था option the next 72 which of the following was not a leader of Indian all India Hindu महासवाई all India Hindu महासवाई इन में से कौन से नहीं है तो MR जाएकर नहीं है then next Tadabhai Naroji was elected to the President House of Commons as a member of the party ये liberals के तरफ से इन्हों को House of the Commons के member थे then next 74 the only Indian Prince who actively participated in the revolutionary movement within and outside India ये राना महारान प्रताप थे option ये करेक्ट हो जाएगा then Balgananda Tilak was given the epithep of Lokmanya ये कब दिया गया जो जब इन्होंने Home Rule Movement start किया था 1916 में तब इनको ये Lokmanya Tilak का जो नाम था ये designation title वो दिया गया था then next is the issue of the issue of discussion and settlement at the second round table conference related to ये second round table conference जो हुआ था वो किसले main issue था आप लोगा representation क्या? डिप्रेस क्लास इसका ज़्यादा होना चीए इसले then next is 77 who of the following was not hanged in the famous काकुरे ट्रेन रेकोईट केस जो काकुरे ट्रेन रेकोईट केस हुआ था अगर साल पुछ लेंगे तो आप लोगा 1925 अगर डेट पुछ लेंगे तो 9th August 1925 तो इसमें किसको हैंग नहीं किया गया था हैंग किया गया था राम प्रसाद बिस्मिल अस्फाकुला खान ये हिंदू एंड मुस्लिम फ्रेंड्शिप के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है ये दोनों और इस किसको नहीं किया गया था ये सुरियस इनको नहीं किया था इनन कि वोमें जो रिवूशिनरी से कौं थे प्रेतिलेता वादेडा एंड कल्पना दड़ता वर्द रिवूशनेरी को वर्कर से जुख सुरियस इनको और इस किसलेब था अपलोंका पहारतली उर्पेन क्लब में जो एटक किया था 1932 में तो तब से यह famous हुए थे तो correct answer यहां पर सुर्या सिंग के co workers देया the next 80 who murdered saundras saundras जो superintendent of police थे लाहोर में जिनोंने लाठे चार्ज किया था लाजफ़त्राई के उपर उसको किसने murder किया था यह हमारे भागत सिंग ने किया था option a character the next why did भागत सिंग अन बट्टु के शुर्दत्त थो बॉंब on the floor of central assembly in Delhi and in the process got themselves arrested उन्होंने खुद से खुद को arrest कर वाया था उन्होंने दिली assembly में बॉंब फेका था main कारण क्या था यह तीन आप लोग के main कारण थे आप लोग देख लीजिएगा आप लोग का all the above correct हो जाएगा the next is जतिन दास जिन्होंने 63 days का hunger strike किया था उसका मारे गया थे तो यहां पर आंसर तो 63 है तो जतिन दास जो कोई लाहर conspiracy case में पकड़े गया थे यह इनका अगर पूछ लिंगे आप state president of indian national congress at the haripura session held in february यह haripura session का हुआ था 1938 में हुआ था और इसमें ही सुहासचंद्र बूस को as a leader president elect कर दिया गया था then next what was the fundamental difference between सुहासचंद्र बूस and Gandhi Nehru group which lead to the defeat of Gandhiji's candidate for the president of indian national congress उन दोन में क्या difference था यानि बासु क्या मांगते थे बासु वांटेट टू exploit the war between German and Britain to India's advantage and said England's necessity of India's opportunity यानि कि क्या जो व्ल्ड वार हुआ था तब व्ल्ड वार हुआ था तब इंडिया को क्या बोल रहे थे आप लोग प्लीस हमें support कीजिए ताकि हम लोग क्या करेंगे आप का a dominant status दे देंगे बट बासु बोल रहे थे नहीं इस टाइम अभी वार है वो लोग कमजोर है हम लोग को क्या करना पड़ेगा हम लोग को उनका हल्त नहीं करना पड़ेगा यही हमारा opportunity हमें independence लेना पड़ेगा बट यहीं गांदी जी के साथ उनका अनबन हो गया था तो यहीं में कारण था है उनका बीच में difference का तो option C करेक्ट हो जाएगा दें एक्सट त्री पुरा session of इंडिया नेशनल कॉंग्रेस वाज ए historic event on an account त्री पुरा session historic event क्यों है देन जो 1938 देखिए तीन question में पुरा history complete हो जा रहा है 83 84 और 85 में तो यहां पर क्या हुआ था इंडिया इंडिया नेशनल कॉंग्रेस के तरफ प्रेसिडेंट के लिए गांधी जी ने अपना नॉमिनेट किया था पत्तावधी सितार मया को बट जीद गया था अप लोग को सुभास चंद्रबस जीद गया थे तो इसलिए यह अप लोग का historical event हो गया था और त्री पुरा अप्टर लिविंग देखिये और यह कोई क्वेस्टन यहां से एकी स्टोरी चल रहा है पूरा दें अफ्टर लिविंग दे कॉंग्रेस सुभास चंद्रबस आर्गनाजे द फर्वरड ब्लोग इन ये कब इस ने था ने थिरी पुरा से से निकलने के बाद था नेक्स दर म में प्रिंसिपल महात्मा गांधी मुस्ट बेसिक एडुकेशन सिस्टम और वाटराश स्कीम वाजिए वाटर स्कीम का में बेसिक प्रिंसिपल किया था लर्निंग थ्रो एक्टिविटी था ऑप्शन एकरेक्ट होगा था नेक्स्ट 88 मैस्ट फॉलिंग इवेंट विद देट म मैंने कौन से इवेंट का वह था डेट में आप लोगो मैच करने तो अगस्ट ऑफर ए नाइटीन फॉटीटीव में हुआ था एराइबल ऑफ क्रिप्स मिशन ये नाइटीन फॉलिट्व में जुलाइफ 14 में हुआ था कोई इंडिया मुव्मेंट जो रिजिलेशन हुआ थ नाम किया था गांधी आजार नहरु सुभास और पुछ लेते हैं वोमेंज एक बिंग भी था तो रानी की जासी आपलोका वोमेंज बिंग था नेक्स नाइटीन फॉलिट्विजनल गवर्मेंट अफ्री इंडिया वस इनागरेट बाइट सुभास एट ये कहां पे इनाग इनागरेट किया था सिंगापूर में इनागरेट किया था ओप्शन सी दिन निइंटीवन बिटिश प्राइम मिनिस्टर एटली है अटली में इस्टोरिकल अनॉंस्मेंट अफ दे एंड फिरी रूल ऑफ इंडिया ये कब किया था ये आगस्त में सॉरी मार्ट 7 1947 में किया यह जब जितने भी questions है ना friends यह सब में official answer की से match किया है प्लीज इसमें मेरे को comment ना कीजिए कि सर यह answer गलत है मेरे को भी दो-तीन answer गलत लगे बट कही answer सही है then next Lord Mountbatten declaration on the freedom of India and its partition is known as उसे क्या बोल रहता है अगस्ट प्लैन हम लोगने थार जून प्लैन पढ़ा हुआ है बट इसको अगस्ट प्लैन इन्होंने answer लिया है तो अगस्ट प्लैन ही मारीएगा then next a brilliant and patriotic anglo-indian teacher henry vivaan de rosio इन्होंने क्या form किया था यह यंग bengal movement फर्म किया था option यह करेक्ट हो जाएगा यहां पर मैच करना ही किसका काम क्या है तो राजेंदर पसाद ने बुक लिखा था क्या the India divided then abul kalam azad ने लिखा था इंडिया wins freedom वीर सावर करने लिखा था आप लोगा इंडिया war of independence और सी राजे गोपलाचारी ने लिखा था इंडियान वाइस तो नेशन्स वाइस तो करेक्ट आंसर यहां पर option यह हो जाएगा था next है 95 certain movements of the early 20th century describes movement from below war यह क्या था present and tribal movements थे करेक्ट आंसर option c यहां पर मैच करना है किसका क्या काम है तो स्कैप्सलर फ्ल्यूट यह सर्विज ने लिखा था सावित्री अर्वेंद खुष ने लिखा था then conquest of self यानि के फोर्थ वाला जो है मांतमा गांधी ने लिखा था and India and the world जालाल ने लिखा था the next is 97 what approximate was the number of princely states यह princely states जब आम लोग का आजदी मिला था तब around 564 या 65 के करीब था तो यहां पर option approximate बोला है तो आप लोगा option B हो जाएगा 600 the next is ridiculing the idea of Saraj in 1903 who said किसने बोला only madman outside lunatic asylum could think or talk of independence यह किसने बोला था गोपाल किसने गोखले ने जी ने बोला था the next 99 during the British rule the only British king to visit India and hold its magnificent दर्बार यह किसने किया था जियोर्ज 5 ने किया था option B correct है the Muslim organization which proposed during the first world war that Muslims should participate and try to reach an account with the Congress यह किसने बोला था यह Erihar League ने बोला था Erihar League आप लोग अगर first time सुन ले तो मैं बता दूं आप लोगा यह एक ऐसा Muslim association था जो Muslim league के against था तो यह Muslim against Muslims यह होगा यह एक ऐसा league है जो Muslim league है जो Muslim league के against है ऐसा है अप लोगा then next day 101 which of the following is not a feature of Lothar इन में से कौन सा Lothar का feature नहीं है तो यह पर evidence of the use of blog यहां पर नहीं है यह सुरकुटाड़ा में था then next day who was the propounder of Ajivika sect आगे आगे ancient history में आगे अभी तक तो इंडियनाइसल मुव्मेंट ही चल रहा था then next option C Makkali Ghoshala थे Ajivika sect के propounder then spice during the Sangam age was known as उनको औरागोर्स बोला दाता था spice को and then 104 lands during the post Gupta period were classified on the basis of all of the above correct हो जाएगा option D correct हो जाएगा then next है जहां पर आप लोग का explanation जरूरत है मैं वह आप explanation कर दूँगा जहां पर आप लोग का सिर्फ रटना है वह रट लीजिए then next पल्लाव चोला style of architecture is commonly known as the largest standing army of Sultan directly paid by the state इसको payment कौन सबस्यादा standing army जिसको payment करते थे government के द्वारे अलाओ दिन खिलजी का था the next is जिसे second Alexander भी बोल राता है 107 the Muslim kingdom of Golganda grew up on the range of old Hindu kingdom of ये वरंगाल के kingdom था तब option C करेक्ट हो जाएगा which of the falling did not form part of contingents maintained by the mansabdars या artillery men maintained नहीं करते थे the chief in the Dutch export from the coromandel ports और ये coromandel ports से 10 लोग सबसे ज्यादा क्या export करते थे textile export कर जाते option A correct हो जाएगा then Exodus which of the falling is not one of the arrangements made by the English after defeating the Marathas in the third Anglo Maratha war जो हुआ था उसमें आप लोगा जो गाई-कवाड थे वो लोग subsidiary alliance में आ गे थे तो correct answer option C होगा who is known as plateau of the Jat Pride Jat Pride के plateau किसे बोलाता है जो राजा जा भरतपूर के राजा थे वो भरतपूर कहां पे राजस्तान में है तो भरतपूर के जाट के राजा थे वो सुराज मिल थे तो इनने plateau of Jat Trisbury बोलाता है तर नेक्स्ट एक सू बारा दर नवाव अवद हूँ वाज अपोइंटेड द वजीर ओफ मुगल एम्पायर वाज यह सब्दार जंग को एपोइंट किया गया था आफ्टर बेंगॉल द इंग्लिश सेक्यूर राइट्स अफ दूटी-फ्री इन दॉमि फिडेल शेशन जिसे बोलते हैं ओप्शन सी करेक्ट है तो सबसे पहला 1793 में सेकेंड वाला आप लोगा 1813 में थर्ड वाला आप लोगा 1833 में फोर्थ वाला 1853 में हुआ था तो इन चार में से आप लोगा जो मोनोपली आप लोगा कंप्लीट की खतम हो गया था 1813 से स्टार्ट हो गया था 1833 में एकदम कंप्लीटल खतम हो गया तो यहां पर आमसर क्या हो गया 1813 करेक्ट हो जाएगा इसमें ब्रिटिस को तो प्लांटर्स को तो बेनिफिट होता ही होता था बट क्या जविंदार और स्मॉल मर्चंट को भी बोथ बेनिफिट होता था था यह चैकिन प्रामिर था एक रीजन फाले था एक रीजन पेलेर का रीजन था इंडिविजन राइड वार रेकोगनाज़ और ग्रांटेड बाइड़ा था यह उनका में फिल्लियर था उप्शिन भी करेक्ट है यह यह चाहँ ओड़ागनाजर फोर दे रीवोल्ड सबसे ज़्यादा जो रिवाल्ट के था ये कूर सिंग ने रिवाल्ट के था ओप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इन में से कौन सा मिडिल क्लास को कौन सिंगो इंडिगो प्लेंटर ये उनको फेस नहीं करना पड़ते हैं कि ये तो स्रिफ पीजन्स के लिए उनको प्रॉब्लम था यान फार्मर्स के लिए ये प्रॉब्लम था ते नेक्स्ट है एकसुबी इस द फॉस्स सेशन अफ और इंडिया ट्रेंद यह इंडियून कॉंगरेस इन बंबे इं 1920 वाज सिए ये प्रेजिदेंट कौन थे लाला लाजपतराइफ प्रेजिदेंट है next what was the solution found by B.R. Ambedkar in later year after independence to end the hardship of schedule class people उनको बोला था आप लोग Buddhism embrace के लिजिये, Buddhism अपना लिजिये the next 122, during the first 20 years of Congress which of the following act as President of India National Congress तीन बर इन्होंने इंडिया National Congress का President किया था, प्रिसाइड किया था ये दादाभाई नरोजी थे, Grand Old Man of India से बोलते 123, Aurobindo Ghosh was brilliantly divided by ये Aurobindo Ghosh को, जिसको defend किया था Aurobindo Ghosh को किसली defend किया था, आलिपूर बॉम केश जो 1909 में हुआ था उसमें फस गया थे, तो उसमें चितरणजन दास ने उनको defeat किया था ये मने defend किया था, बचाया था the next 124, the Hindustan Socialist Republican Association Movement ended with the death of ये चंदर सीखर आजद के death के बादी ये एकदम completely खतम हो गया था, चंदर सीखर आजद का death कहां पे वहा था, आप लोगो पता रहना चाहिए, आप लोगो का अहलाबाद में है, अभी तो प्रयागराज नाम हो गया, उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, प्रदेशन नहीं करेंगे, बट महत्मा गांधी ने भी बोला था, आप लोगों को प्रदेशन करना है, तो मेरे लास के उपर से गुज़गे करना पड़ेगा, अटलिमेटली होई गया था, क्यों हा था, क्यों है, सीविल वार बहुत जादा हो रहा था, इसको कम करने के लिए, कॉंग्रेस ने क्या कर दिया था, प्रदेशन को मान लिया था, सथ्यागरे सबसे पहले महत्मा गंदि ने साथ अफिरीका में गया था यहां पर साथ अफिरीका अप्शन में नहीं तो आप लोग का इंडिया में सबसे पहले चंपारान में गया था उप्शन एकरेक्ट हो जाएगा the next is 127, a senior congress leader who held that the quite India movement was misguided and detrimental to India's long term interest was ये, C. Rajagopalachari ने बोला था option C correct है the next यहाँ पर मैच करना है, किसने कौन सा काम किया था, social reforms किया था तो यहाँ पर एकदम सीधा सीधा मैच कर लीजिए का, Raja Ramon Rai ने abolition of sati किया था थें, केसब चंत्र सेन ने इंटर कास्ट मेरेज डौ वीडियो री मेरेज यह काम किया था थें, जोतिब भूल ने आपलोग काइब विले काम किया था एन्ड, रमस्वानी ने शुद्ही मुम्मेंट का इस्थैंडaráब थेंटंट किया था इंडिया नाम दिया था किस ने दिया था कॉंग्रेस नाम आया था United States of America के प्रियंबल उनका जो संसद है उसे कॉंग्रेस ब्रह आता है यानिकि सब में पीपल लोग का एक साथ मिलन तो यह कॉंग्रेस नाम किस ने दिया था दादा भाई नरोजी ने दिया था यह बोला था आप लोग का लॉड करजन ने और एक बहुत ही इंपोर्टेंट है बार बार बोल देते है यहां पर आप लोग का मायरेटी बोला था इंडिन आसल कोंग्रेस को लाट डाफरिन ने बोला था यहां पर आप लोग का अर्शेमेंट करना है क्रोनालोजीकल ओडर में तो यहां पर है सबसे पहला चीज क्या हुआ था बेंगॉल का पार्टिशन हुआ था शिक्स्टीन ऑक्टवा निसो पाच में हुआ था देन वारन नसी सेशन यहनकी बनारा सेशन जो गुपल किसने गोकले प्रेसिडेंट थे वह भी उनने सो पाच को डिसंबर में हुआ था दिन कलकटा से इंवीडियेट कॉस प्रेसिडेंट के तरफ से इनको प्रेसिडेंट बना चाहिए राजबियारी वोस थे मॉडरेट्स के तरफ से बट यह क्या हुए था अप लोगा इसले अप लोगा एक्स्टेमिर्स में जहमिला हो गया था देन नेक्स टरफ कलकटा सेशन आफ इंडिय क्यों आप लोगा टर्निंग पॉइंट है यहीं पर से क्या स्वादेशी और नेशनल एडुकेशन और सेल्फ गवर्मेंट और बाइकट का सब रेजुलिशन लिया गया था देन 136 वो वर डिजिनेटेड इन नेशनल इस नियो नेशनलेट सम लोग किसको बोलते है एक्स्ट्रेमिस्ट को बोलते हैं इंडिया नेशनल कॉंगरेस आई एंशी बिकम बोथ इंडियान और नेशनल इन रियालिटी वेल, कब यह ओरिजिनल हुए थे, लखनाव सेशन में हुए थे, क्योंकि लखनाव सेशन में सब एक्स्रेमिस, मॉडरेट्स, मॉडरेट्स, मुस्लिम जिक सब एक साथ आगे थे, इन नेक्स्ट, मैस्ट करना यहां पर पिरोडिकली क्या है, किसने कौन सा चीज किया था, तो मॉलाना अबदुलकलम आजद ने अलहिलाल भुक लिखा था, फिरोज्शा महतर ने बॉम्बे क्रोनिकल्स लिखा था, एनिबैसेंट ने नियू इंडिया, और एमके गांधी इंडिया, यहां पर ऑप्शन एकरेक्ट हो जागी, यहां पर अभी अगें आरेंज करना है, आप लोग को क्रोनिकल ओडर में, तो बॉम्बे, जो लॉड हाडिंग के ओपर बॉम गिराया गया था, 1912 में था, यहां पर मैं डिस्प्यूट की बूल रहा हूं, क्योंकि यहा यहां पर आप लोग का ओप्शन डी ही बोलूँगा, यहां पर आप लोग को किसका क्या काम था, वो दिखाना था, अनुचलन समिती बरेंज, बरेंदर कुमार भोस फाउंडर थे, अभी नव भारत के वी डी सावरकर फाउंडर थे, गदर पार्टि लाला हर्दियाल, देन इजरना अथसानियल और भगत सिंग फाउंडर थे, यहां पर आगेन मैच करना है, किसका क्या काम था, यहां पर किसका क्या नाम था, तो बाल गंगादर तिलक को लोक मान्य तिलक बोला जाता था, लोक मान्य उनका टाइटल था, एंड्र्व्ज, जो सी एफ एफ बोला था तीन बंदों किसले बोला था आप लोग गोपल कृष्ण गोखले जीत हुए उन्हें नहीं महात्मा गंदी को बुलाने कौन गए था यहीं सी एफ एंड्रूइज की गए था है महात्मा गंदी को साथ अफरिका से बुलाने के लिए एक प्रीस्ट थे देन उसका महत से कौन सा रिजल्ट नहीं था तो मुव्मेंट ग्रांटेड ए कल्चलर एविकनिंग इन इंडिया यह वाला नहीं था तो करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा दे नेक्स्ट है रूखिए 153 और साती है जतिन दास हू डाइड आफ्टर लॉंग हंगर श्राइक इन प्र हुआ था ते नेक्स्ट है वू इस डिगाड़ेड एज दा मदर ऑफ इंडियन रिवलेशनरीज यह मैडम विकाजी कामा को मदर ऑफ इंडियन रिवलेशनरीज बोला राता है वही क्योंकि उन्होंने सबसे पहले इंडिया का जंडा जर्मनी में ले रहा था विदेश में यहां पर उन्होंना ऑप्शन आंसर रिवलेशन तो लोग माने ती लग को बोलेंगे देन 145 प्रेसिदेंट ऑफ दे लाहर सेशन ऑफ इंडियन नाइसन कॉंग्रेस विच पास्ट पूर्ण सवराज रिशलेशन यह तब प्रेसिदेंट कौन थे जालाल नहरू जी थे 1929 मे पूर्ण सवराज का रिशलेशन पास किया था थे नेक्स्ट है थे फेमस पूर्ण सवराज देकलरेशन विच सेज वी होल्ड इस एक्राइम अगेंस्ट मैं और गॉर्ण तो ए रूल यह थे फोर्थ फोल डिजास्टर तो आर कंट्री वस प्रिपरेड वाई यह किसने बोल अग्दी सबसे पहले वहां पर सबसे पहले हम एकदम हाफ नंगा फकीर हिसाब से वह गया था और ऑपोजिशन ऑफ दे गांधी-अर्विन पैक्ट वाज मेंली यह उपोजिशन किसले हुआ था क्योंकि जो सीविल डिस ओबीडियंस मुवमेंट था उसे का सस्पेंशन किय गया था विकॉज अप लोग का आंसर गलत नहीं है यहां पर कुस्चन ही गलत है यहां पर 1892 कर दिया है यह 1922 हो था तो इसलिए यह जो कोस्चन है यहां पर WPSC ने एस्ट्रेस माक्स दिया यानि कि यह आप लोग को बोनस माक्स मिल जाएगा तो इनका कुस्चन ही गलत है तो नेक्स्ट है आपकोका 150 एंड लास्ट कोस्चन आफ दा सेशन फ्रेंड्स मेरट कॉंस्पिरेसी केस इन विच 27 अक्यूज परसंट वर डिफेंड़ बाइ जोहलाल नहरू एंड कियन कार्जू रिलेटेड टू दन मेंबर्स अफ दा वो लोग कहां के से बिलॉं करते थे यह CPM से बिलॉं करते थे, Communist Party of India से बिलॉं करते थे, तो यहाँ पर मैंने पूरा सुलेशन आप लोग को विद एक्स्प्रेंशन प्रोइड कर दिया, अगर आपको मेरे अफट पसंद आ रहा है तो अपली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजी, अगर ज़्यादा पसंद आ है तो लाइक भी कीजिए और यह जितने भी मैं पीडियाफ आप लोग को शेयर करता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप लोगो, तो वो आप लोग अपने फ्रेंश के साथ भी शेयर का सकते ताकि वो लोग भी फूट फूलो चाके, तो अच्छी तरसे प् हाइट किजिए अपने गरों में रहिए और हैंदी रहिए तब तक के लिए दैट्स और फ्रेंश थैंक यू